हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम हम आपके लिए कक्षा बारहवीं भौतिक विज्ञान का फुल solution बताने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपको हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, कक्षा बारहवीं भौतिक विज्ञान का पहले पेपर देख लेते हैं कि आपका पेपर किस प्रकार से आने वाला है। ये दोस्तों आप पेपर देख लीजिए, तो इसका solution हम आपको बताने वाले हैं। तो इसके लिए आप लोगों को वीडियो के लास्ट तक जरूर बने रहना है। ये आपका पूरा पेपर दिया हुआ है कक्षा बारहवीं भौतिक विज्ञान का। अब चलिए फ्रेंड्स, इसके आंसर देख लेते हैं। चलिए दोस्तों, कक्षा बारहवीं भौतिक शास्त्र का पूरा पेपर का हल देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों, यहाँ पर कुछ निर्देश दिए हुए हैं, तो आप इन निर्देशों को पहले अच्छे से पढ़ लीजिएगा, इसमें क्या क्या निर्देश दिए हुए हैं। फिर इसके बाद इस पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें सही विकल्प का चयन कीजिए। पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, तीव्रता वाले विद्युत क्षेत्र में आवेश क्यू रखने पर उस पर लगने वाला बल होगा, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एफ बराबर ई अपॉन क्यू। अब दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें एक गतिमान आवेश उत्पन्न करता है, केवल विद्युत क्षेत्र, केवल चुंबकीय क्षेत्र, विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों, कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा विद्युत एवं चुंबकीय क्षेत्र दोनों। तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, लेंज का नियम संबंधित है, तो लेंज का नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम से संबंधित है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें निम्नलिखित में से किसका तरंग दैर्घ्य सबसे कम है, तो इसका उत्तर हो जाएगा पराबैंगनी विकिरण का। फिर इसके बाद पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें निम्नलिखित में से किस रंग के लिए कांच का अपवर्तनांक न्यूनतम होगा, तो इसका उत्तर हो जाएगा लाल रंग का। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें अच्छे विभेदन के लिए किसी दूरदर्शी में होना चाहिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा अधिक व्यास का विदर्शक। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, 150 वोल्ट के विभवांतर से त्वरित इलेक्ट्रॉन से संबंधित डी ब्रोगली तरंगदैर्घ्य होगी। तो दोस्तों इसका आंसर आपको हमें comment बॉक्स में बताना है। फिर इसके बाद क्वेश्चन नंबर दूसरा दिया हुआ रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला दिया हुआ इसमें एक आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा अनंत। दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, एल सी परिपथ में धारा और विभवांतर के मध्य का कालांतर होता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा 90। फिर इसके बाद तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, अंधेरे में फोटोग्राफी के लिए तरंगों का उपयोग किया जाता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा लाल। चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, जीवाणुनाशक के रूप में डैश डैश तरंगों का उपयोग किया जाता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा मार्कोनी। पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, एक सूक्ष्मदर्शी की नली की लंबाई बढ़ाने पर उसकी आवर्तन क्षमता जाती है, तो इसका उत्तर हो जाएगा घटती। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, श्वेत प्रकाश में पतली फिल्म के रंगीन दिखाई देने का कारण है, तो इसका उत्तर हो जाएगा व्यतिकरण। फिर इसके बाद दिया हुआ नॉट गेट को भी कहते हैं, तो नॉट गेट को डिजिटल तर्क द्वार भी कहते हैं। फिर इसके बाद तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ एक शब्द वाक्य में उत्तर दीजिए।
पहला दिया हुआ है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का ऐसा ही मात्रक लिखिए, तो इसका उत्तर होता है किलोग्राम मीटर प्रति एम्पियर सेकेंड की पावर थ्री। फिर इसके बाद दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, एक तार को खींचकर उसकी लंबाई तीन गुनी कर दी जाती है, उसका प्रतिरोध कितने गुना हो जाएगा? तो उसका प्रतिरोध तीन गुना हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, स्वप्रेरकत्व का ऐसा ही मात्रक लिखिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा बोल्ट सेकेंड बोल्ट सेकेंड प्रति एम्पियर या हेनरी। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया हुआ ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा अन्योन्य प्रेरण। अगला क्वेश्चन दिया हुआ कोहरे में दूरस्थ वस्तुओं को देखने में उपयोगी किरणों का नाम लिखिए, तो इसका उत्तर हो जाएगा अवरक्त करने। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, उत्तल लेंस के द्वारा किसी वस्तु का आभासी प्रतिबिंब कब बनाया जा कब बनाया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जब वस्तु को लेंस की फोकस और ध्रुव के प्रकाश के बीच रखा जाता है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया हुआ है इसमें सही जोड़ी बनाइए, तो सही जोड़ी एक तरफ कॉलम आ दिया हुआ है, एक तरफ कॉलम बा दिया हुआ है। तो दोस्तों इसका उत्तर दोस्तों नोट कर लीजिए, ये दिया हुआ है जल्दी से। फिर इसके बाद पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, दो विद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को क्यों नहीं काटती हैं? अथवा में दिया हुआ है समविभव पृष्ठ की कोई दो विशेषताएं लिखिए, समविभव पृष्ठ की विशेषता, इसका उत्तर दिया हुआ है। समविभव पृष्ठ के प्रत्येक बिंदु पर बल रेखाएं पृष्ठ के लंबवत होती हैं। एक बिंदु आवेश प्लस क्यू से चलने वाली बल रेखाएं खींची गई। बिंदु आवेश को केंद्र मानकर खींचे गए किसी गोलीय पृष्ठ का प्रत्येक बिंदु आवेश से समान दूरी पर होने के कारण समान वैद्युत बल। दोस्तों इसका उत्तर दिया हुआ है, नोट कर लीजिए जल्दी से अपनी कॉपी में इसका उत्तर। छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, मोटर गाड़ी के इंजन को स्टार्ट करने के दौरान उसकी हेडलाइट कुछ मंद हो क्यों हो जाती है? अनओमीय प्रतिरोध क्या है, इसका एक उदाहरण दीजिए। तो इसका उत्तर दिया हुआ है, सभी धातुएं जैसे तांबा, टंगस्टन, पारा आदि ओम के नियम का पालन करती हैं। अनओमीय प्रतिरोध, जो पदार्थ ओम के नियम का पालन नहीं करते उनके प्रतिरोध को हम अनओमीय प्रतिरोध कहते हैं। जैसे अर्धचालक, ऐसे पदार्थों के लिए यदि वी व आई की मध्य ग्राफ खींचे तो वह सीधी रेखा न होकर एक वक्र प्राप्त होता है। फिर इसके बाद सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, साइक्लोट्रॉन क्या है, यह किस तथ्य पर आधारित है? अथवा में दिया हुआ है, चल कुंडली धारा मापे की सुग्राह्यता कैसे बढ़ाई जा सकती है? तो इसका उत्तर देख लेते हैं। उत्तर दिया हुआ है, यदि कुंडली के सिरों पर वोल्टेज हो तो चल कुंडली धारा मापे की सुग्राह्यता विक्षेप तथा वोल्टेज के अनुपात को कहते हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि एन, ए तथा बी का मान बढ़ाकर सी तथा आर का मान कम करके चल कुंडली धारा मापे धारा मापे की सुग्राह्यता बढ़ाई जा सकती है। फिर इसके बाद आठवां क्वेश्चन दिया हुआ, प्रत्यावर्ती धारा द्वारा विद्युत अपघटन क्यों नहीं होता है? तो इसका उत्तर दिया हुआ है, क्योंकि प्रत्यावर्ती धारा को आसानी से निम्न तथा उच्च वोल्टता में परिवर्तित किया जा सकता है तथा ऊष्मा हानि को कम किया जा सकता है। पहला पॉइंट दिया इसमें, प्रत्यावर्ती धारा का सीधा उपयोग विद्युत अपघटन इलेक्ट्रॉन प्लेटिंग में नहीं किया जा सकता, इसे विद्युत चुम्बक बनाने में भी उपयोग नहीं किया जाता है। दोस्तों अगर आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप गूगल पर सर्च करें Nitya study point dot com, तो वहाँ से दोस्तों आप इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर पाएंगे। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ज्वाइन करने का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन किससे कहते हैं, इसके लिए आवश्यक शर्तें लिखिए। पूर्ण आंतरिक परावर्तन दिया हुआ है इसमें जब प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो इसका कुछ भाग परावर्तित होकर वापस लौट आता है तथा अधिकांश भाग अपवर्तित होकर विरल माध्यम में चला जाता है। तब इस स्थिति में आपतन कोण परावर्तन कोण से कम हो जाता है। जब यदि आपतन कोण को बढ़ाया जाता है तो साथ साथ परावर्तन कोण भी बढ़ता जाता है तथा एक ऐसी स्थिति आ जाती है जब परावर्तन कोण का मान 90 डिग्री हो जाता है, तब बने आपतन कोण को क्रांतिक कोण कहते हैं। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की परिभाषा ये दोस्तों दी हुई है, इसे आप नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में। फिर इसके बाद दिया हुआ है पूर्ण आंतरिक परावर्तन की शर्तें। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना तभी घटित होती है जब यह दिया दो शर्तें पूरी हो जाती हैं, अर्थात पूर्ण आंतरिक परावर्तन की दो शर्तें हैं। पहला दिया हुआ है प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम की ओर जाना चाहिए। दूसरा पॉइंट दिया हुआ है आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अधिक होना चाहिए। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया हुआ है व्यतिकरण क्या होता है, इसका एक उदाहरण लिखिए। प्रिज्म से अपवर्तन को सचित्र पर समझाइए। तो इसका दिया हुआ है उत्तर कला संबंध स्रोत और कला असंबद्ध स्रोत। जब दो प्रकाश स्रोत समान आवृत्ति की तरंग उत्पन्न करें और दोनों तरंगों के मध्य समय के साथ समांतर समान कलांतर रहे, अर्थात कलांतर का मान समय के साथ परिवर्तित न हो, तो ऐसे स्रोत जिनमें से ये तरंगें उत्पन्न हो रही हैं उन्हें कला संबद्ध स्रोत कहते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन दिया हुआ है नीरो डी ब्रोगली का कण तरंग सिद्धांत दैनिक जीवन में क्यों दृष्टिगोचर नहीं होता, अथवा में दिया हुआ है निर, निरोधी विभव कैसे किसे कहते हैं, तो इसका उत्तर दिया हुआ है विद्युत सेल के एनोड पर आरोपित वह ऋणात्मक विभव जिस पर प्रकाश विद्युत धारा शून्य हो जाती है निरोधी विभव कहलाता है। फिर इसके बाद बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है एन और पी प्रकार के अर्धचालकों में कोई दो अंतर लिखिए, अथवा में दिया हुआ है फोटोडायोड और सौर सेल में कोई दो अंतर लिखिए। फोटोडायोड एक अर्धचालक युक्ति है जो प्रकाश को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। सौर सेल भी एक फोटोडायोड है जिसका उपयोग प्रकाश से विद्युत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। कार्य सिद्धांत दिया हुआ है इसमें प्रकाश को विद्युत धारा में बदलता है। तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है व्हीटस्टोन का सिद्धांत समझाइए तथा इसकी संतुलन के लिए आवश्यक प्रतिबंध पी आर निर्मित कीजिए। अथवा में दिया हुआ धारा और इलेक्ट्रॉनों के अपवाह वेग में संबंध ज्ञात कीजिए। तो इसमें उत्तर दिया हुआ है अपवाह वेग, अपवाह चाल तथा विद्युत धारा में संबंध। तो इसका उत्तर दिया हुआ दोस्तों अपवाह चाल तथा विद्युत धारा में संबंध। अपवाह चाल के बारे में हम पढ़ चुके हैं कि विद्युत क्षेत्र आरोपित करने के बाद यह आवेशों के क्षेत्र की विपरीत दिशा में चाल है। अब बात करते हैं कि अपवाह चाल का उपयोग करके चालक में प्रवाहित हो रही विद्युत धारा का मान कैसे ज्ञात कर सकते हैं तथा इनमें आपस में क्या संबंध होता है। तो ये दोस्तों इसका उत्तर दिया हुआ, जल्दी से इसको नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में।
फिर इसके बाद चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ, यदि एन सेल जिनके प्रत्येक के विद्युत वाहक बल ई तथा आंतरिक प्रतिरोध हैं तो को समांतर क्रम में जोड़ा जाए तो तुल्य तुल्य ई एम एफ और आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। अथवा में दिया हुआ तीन प्रतिरोध, तीन प्रतिरोधक दो ओम, तीन ओम तथा छः ओम के समांतर क्रम में जोड़ने पर तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ साइक्लोट्रॉन आकृति आवृत्ति के लिए व्यंजक निर्मित कीजिए। अथवा में दिया हुआ बायोसेवर्ट का नियम लिखिए एवं इसके आधार पर विद्युत धारा के एसआई मात्रा को परिभाषित कीजिए। तो ये दोस्तों बायोसेवर्ट का नियम दिया हुआ है, इसे आप नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में। सोलहवां क्वेश्चन दोस्तों दिया हुआ है, तीन सेंटीमीटर ऊंची कोई बिंब इक्कीस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले लेंस के सामने चौदह सेंटीमीटर की दूरी पर रखी है। लेंस द्वारा निर्मित प्रतिबिंब का प्रकार, आकार और स्थिति ज्ञात कीजिए। ये दोस्तों इसका उत्तर दिया हुआ है, जल्दी से नोट कर लीजिए इसका उत्तर अपनी कॉपी में। इस प्रकार से दोस्तों आप सारे क्वेश्चन के आंसर जल्दी से नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें। दोस्तों अगर आपको और भी सब्जेक्ट की का सॉल्यूशन चाहिए तो आप हमें comment बॉक्स में comment करके बताइएगा कि आपको और किस सब्जेक्ट का सॉल्यूशन चाहिए, तो हम आपके तो हम आपके लिए नेक्स्ट वीडियो में उस सब्जेक्ट का सॉल्यूशन ज़रूर लेकर आएंगे। तो इसके लिए आपको comment बॉक्स में comment करना है। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ज्वाइन करने का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching video.